आज का क्वेश्चन पहला है स्टूडेंट, f के सांतत्य की जांच कीजिए तथा f जो फलन है निम्नलिखित से परिभाषित है। दो फलन दे के रखा है, f x equal x power ten minus one और एक्स स्क्वायर, ठीक है, जहां x जो है एक से छोटा है और बराबर है और एक x जो है एक से बड़ा है उसके लिए एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे दो फलन है और लिमिट दे के नहीं रखा है। अब हमको क्या क्या चेक करना है कि जब x का मान एक से छोटा है इसके लिए क्या संतत है, और जब x के लिए एक से x का मान जो है एक से बड़ा है तब इसके लिए संतत है। तो ध्यान दीजिएगा, जब भी बहुपदी फलन हो, ठीक है, और लिमिट आपके पास एक, एक से छोटा हो या बड़ा हो, है ना, कोई भी लिमिट दे के रखा हो, दो से छोटा है या बड़ा हो, है ना, तो वहां पर जो बहुपदी फलन होता है संतत होता है। मतलब हमको यहाँ पे दो लाइन लिखनी है कि x लेस देन वन के लिए बहुपदी फलन क्या है, संतत है, और दूसरा condition x greater than one के लिए बहुपदी फलन एक्स स्क्वायर क्या है, संतत है। दो चीज आपको बता देना है लिख करके। तीसरा कंडीशन है x इक्वल वन, ये नीचे जो आपको दिख रहा है ना ये बराबर का चिन्ह है, मतलब x बराबर एक, इसके लिए हमको संततता का परीक्षण करना है। क्लियर? तो चलिए लिख लेते हैं जो आपको यहाँ पे लिखना है। तो सबसे पहले आपको लिखना है x less than x less than one के लिए एफ एक्स का मान जो है x power ten minus one. देखिए जब x छोटा हो एक के लिए तो ये फलन है आपके लिए, ये बहुपदी फलन है, इसलिए x छोटा एक के लिए मतलब x लेस देन वन के लिए एफ एक्स संतत फलन है। दूसरा कंडीशन है x ग्रेटर देन वन, मतलब x का मान एक से बड़ा है तब जो फलन है ये एक्स स्क्वायर बहुपदी फलन है, इसके लिए भी ये संतत है। क्लियर? तो दो चीज के लिए संतत हो गया, केवल हम x बराबर एक के लिए संततता का परीक्षण करेंगे, ठीक है ना। तो हम केवल यहाँ पर लिख सकते हैं, हम केवल x इक्वल किसके लिए, x इक्वल एक पर, x इक्वल एक पर एफ एक्स की संततता की संततता का परीक्षण करेंगे, का परीक्षण करेंगे, ठीक है ना, इतना आप लिख लें। तो अब संतत के लिए हमें तीन कंडीशन लेना है। जैसा हमने लिमिट यहाँ पर एक ले ली, लिमिट के लिए क्या करना है कि लिमिट में h जोड़ना है और h घटाना है, मतलब प्लस के लिए और माइनस के लिए करना है। क्लियर? और तीसरा कंडीशन रहेगा लिमिट को डायरेक्ट रख देंगे, किसी भी फलन में रख दें, डायरेक्ट रखेंगे और फिर देखेंगे कि इनका मान यदि सेम है तो संतत है और यदि सेम नहीं है तो फिर असंतत है। क्लियर? तो चलिए फटाफट करते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट लेकर चलना है x equal one plus h रखने पर, x equal one plus h plus के लिए कर रहे हैं। अब देखिए जब x का जो लिमिट है वो एक है तब मैं कह दूं h का लिमिट कितना हो जाएगा, तो एक यहां पर रखेंगे तो एक से एक कट जाएगा, तो h का मान आएगा जीरो। क्लियर? प्लस के लिए कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, तो लिमिट हो जाएगा x tends to one plus के लिए एफ एक्स का मान हो जाएगा। तो हमने लिमिट चेंज कर दिया तो एच टेंस टू जीरो हो जाएगा और x के जगह वन प्लस एच कर दिया हमने। अब ध्यान ये देना है प्लस के लिए किस पे रखना है, तो जो यहाँ पर देखिए जो फलन यहाँ पर यहाँ पर एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर माइनस वन है, तो जिस फलन में x का मान बड़ा है एक से, तो ऊपर वाले में छोटा है तो इसमें माइनस वाला रखेंगे और नीचे वाला बड़ा है तो प्लस वाला रखेंगे। क्लियर। तो यहाँ पर देखिए नीचे वाले में रखना तो x square one plus h का स्क्वायर हो जाएगा और लिमिट तो आपको पता ही है एच टेंस टू जीरो। अब लिमिट एच का मान रख दो यहाँ पे, तो वन प्लस जीरो का स्क्वायर कुल मिलाकर कितना आ गया, वन आ गया। तो ये किसका मान आ गया, limit x tends to one positive f x का मान आ गया। एक आया है, इसको हम दे देते हैं समीकरण एक। क्या दे दिया हमने, समीकरण एक दे दिया। अब हमको स्टूडेंट लगाना है किसके लिए, तो हमको लगाना है अब माइनस के लिए। तो चलिए अगले स्टेप पे करते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो अब अपन क्या करेंगे, x equal one minus h रखने पर, ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा लिमिट जरूर ध्यान दें। तो जब यहाँ पर limit x tends to one होगा, है ना, तब मैं यदि कह दूं h tends to कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि यहाँ पर एक रखेंगे तो एक से एक कैंसिल हो जाएगा। क्लियर। तो चलिए आगे हल करते हैं। तो limit x tends to one negative के लिए एफ एक्स हो जाएगा, हमने लिमिट चेंज कर दिया है तो एच टेंस टू हो जाएगा जीरो, और जो एफ है एक्स के जगह वन माइनस एच करेंगे, तो जिसपे एक से वैल्यू कम है एक्स का तो हमको रखना है उस पे वैल्यू। तो दो आपके पास फलन थे ना, तो x के पावर टेन था, तो x की जगह वन माइनस एच के पावर टेन करेंगे। सॉरी स्टूडेंट, थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम हो जाता है, आप लोग समझ सकते हैं। चलिए आगे यहाँ पर पावर टेन कर दें और माइनस वन कर दें, ठीक है ना। तो देखिए अब इस पर डायरेक्ट लिमिट रखते हैं, ये आप कोष्टक लगाते हैं, लिमिट रखते हैं वन माइनस जीरो के पावर यहाँ पर टेन हो जाएगा और माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे तो one minus one equal zero आएगा, जीरो ही आएगा। क्लियर। मतलब जो आपका limit x tends to one negative के लिए जो एफ एक्स का मान आ गया वो किसके बराबर, जीरो आ गया और समीकरण दो आ गया। अब देखना आपको ये है कि जो आपका समीकरण एक आया था इसका मान कितना था, एक था, लेकिन समीकरण जो दो है इसमें आया जीरो, तो दोनों भिन्न भिन्न मतलब असंतत है। लेकिन एक तीसरा कंडीशन है कि जब हम डायरेक्ट रखेंगे एफ वन वन रखें तो देखिए बराबर के लिए ऊपर वाला है मतलब दस घाते यहाँ पर सॉरी एक के घाते दस हो जाएगा माइनस वन, तो यहाँ पर देखें one minus one equal zero, मतलब ये जो समीकरण तीन है ये भी समीकरण दो के बराबर है। लेकिन तीन कंडीशन में देखिए यहाँ पर limit x tends to one plus के लिए जो एफ एक्स का मान है वो नॉट इक्वल है limit x tends to one negative के लिए एफ एक्स के मान, क्योंकि इसका मान आया था आपका दूसरा, इसका दूसरा मान है, जबकि ये एफ वन के बराबर है। तो जब तीनों बराबर हो तब ये संतत होता है, लेकिन जब तीनों बराबर नहीं है तो असंतत है। अतः यहाँ पर लिख देना है अतः दिया गया फलन, अतः दिया गया फलन x बराबर वन के लिए क्या है, असंतत है, असंतत है। बाकी जब लेस देन और ग्रेटर देन है तो वहां संतत है, ठीक है ना। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आशा करता हूं कि समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, f के सभी असांतत्य बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जबकि f निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित है। मॉड ऑफ x बटे x यदि x not equal zero. अब देखिए जो मॉड ऑफ x बटे x है यदि जीरो के बराबर नहीं है तब मॉड ऑफ x बटे x, यदि मॉड ऑफ x को बाहर निकाला जाए तो x बटे x मतलब x से x cancel तो एक बचेगा, यानी हम देखें कि यहाँ पर बहुपद बचेगा ही नहीं, है ना, एक प्रकार से बहुपदी फलन है ही, बहुपदी फलन है। लेकिन लास्ट में देखिए तो x से x cut जाएगा, मतलब सभी मान के लिए सेम रहेगा, अर्थात ये संतत है। अर्थात जो ऊपर वाला फलन है x इक्वल x जो है नॉट इक्वल जीरो के लिए ये संतत है। तो आपको हल करते समय इतना लिखना है, क्या लिखना है कि जो आपका मान है x not equal zero है ना के लिए, इसके लिए जो आपका फलन है एफ एक्स बराबर मॉड ऑफ एक्स बटे एक्स संतत फलन है, संतत फलन है मतलब जब जीरो के बराबर ना हो तो संतत फलन होगा, लेकिन जब जीरो के बराबर हो जाए तो इसके लिए हमको चेक करना है क्या संतत है कि नहीं है। तो केवल हम x इक्वल जीरो पर एफ एक्स के संततता का परीक्षण करेंगे। तो इतना लिख लीजिए आप लोग कि हम केवल x इक्वल जीरो पर एफ एक्स की संततता का परीक्षण करेंगे, ठीक है ना। तो परीक्षण करने के लिए सबसे पहले लिखते हैं जो भी आपके पास ये लिमिट है, है ना, उस पर h जोड़ते हैं, ठीक है ना, जीरो प्लस एच करिए। अब देखिए जब x जो है लिमिट जीरो दे रहा है तब यदि मैं कह दूं h का लिमिट कितना होगा तो जीरो होगा, क्योंकि जीरो रखने पर h का मान जीरो ही आएगा। क्लियर। अब देखिए लिमिट हो जाएगा x टेंड्स टू जीरो के लिए, पॉजिटिव के लिए करेंगे इसको, जब हम h में कन्वर्ट कर रहे हैं तो limit h tends to zero हो जाएगा। x के जगह स्टूडेंट क्या रखना है, जीरो प्लस एच, क्या रखना है, जीरो प्लस एच। अब इसको फलन पे रखिए, फलन कितना आपके पास मॉड ऑफ एक्स, कितना फलन है मॉड ऑफ एक्स, तो लिमिट हो जाएगा h tends to zero mod of x मतलब mod of zero plus h बटे मॉड बटे में एच एक्स है तो जीरो प्लस एच हो जाएगा। अब इसको जब आप हल करेंगे तो देखिएगा कितना आएगा, लिमिट रहेगा एच टेंस टू जीरो ही रहेगा, यहाँ पर आपका बचेगा केवल एच, मॉड ऑफ एच बटे एच, ठीक है। इसको आगे हल करें तो limit h tends to zero h बटे एच, जब इसको आप काटेंगे तो बचेगा एक, कितना बचेगा एक, तो कुल मिलाकर आपका एक ही आएगा, क्योंकि एच का मान रखेंगे नहीं, लिमिट है। हमेशा जो एच नीचे है उसमें कभी भी लिमिट जीरो नहीं रखना, क्योंकि वो अनंत कर देगा तो फिर वो परिभाषित ही नहीं रह पाएगा। क्लियर। तो ये कंडीशन आपका जो पहला कंडीशन है वो क्लियर हो चुका, मतलब limit x tends to zero एफ एक्स प्लस के लिए ये एक आया, ये समीकरण एक हो गया। अब हमको क्या रखना है स्टूडेंट, अब हमको x equal zero minus h रखना है, तो रखने पर ये आपने लिख दिया। अब यहां पर भी लिमिट की बात की जाए तो जब x tends to zero तो h tends to भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब इसके आगे आपको करना है limit x tends to zero negative है, है ना, और इसका एफ एक्स निकालना है। इसको जब हमने h में कन्वर्ट किया तो h tends to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, जीरो माइनस एच हो जाएगा। क्लियर। अब इसको पुनः मॉड में रखें तो देखिएगा थोड़ा सा, चलिए तो लिमिट हो जाएगा x tends to zero minus के लिए है एफ एक्स इक्वल, जब अपन मॉड पे रखेंगे तो लिमिट हो जाएगा h tends to zero mod of zero minus h बटे जीरो माइनस एच। तो देखिए जो मॉड है वो तो सीधा प्लस ही देगा, वो प्लस देगा, है ना, तो और नीचे लेकिन माइनस एच, जब इसको काटेंगे तो इसका मान आएगा माइनस एक, मतलब जो लिमिट है x tends to zero negative f x का मान है उसका मान माइनस एक। इसको आप समीकरण दो दे दें। समीकरण एक में आपने क्या पाया था, एक, और समीकरण में दो में आपने क्या पाया, तो समीकरण दो में आपने पाया माइनस एक। अब दोनों भिन्न भिन्न है, ध्यान दीजिएगा, लेकिन संततता के लिए तीन कंडीशन लगाना पड़ता है। एक डायरेक्ट आप लिमिट रखोगे तो f जब जीरो रखते हो, मतलब x का मान जीरो रखते हो तो जीरो ही आता है, तो ये आपका समीकरण तीन आ गया। अब यदि मैं कह दूं समीकरण एक दो व तीन से, एक दो व तीन से, तीनों में भिन्न भिन्न है, ध्यान दीजिएगा तीनों में भिन्न भिन्न है। कैसे भिन्न है, limit x tends to zero plus f x not equal limit x tends to zero minus f x, और ये भी इसके बराबर नहीं एफ है जीरो के। जब तीनों बराबर नहीं है तो डेफिनेटली की संतत नहीं है, है ना। अतः दिया गया फलन जो है एफ एक्स इक्वल जीरो पर क्या है, असंतत है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं अतः दिया गया फलन, अतः दिया गया फलन, अतः दिया गया फलन एफ एक्स जो है एक्स इक्वल जीरो पर क्या है, असंतत है। क्लियर स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोगों को क्लियर हो गया कि जो x इक्वल जीरो पर जो फलन है वो असंतत है। ठीक है, यही हमको जांच करना था, असंतत बिंदु को ज्ञात करना था। तो x इक्वल जीरो को छोड़कर अन्य के लिए जब x zero के बराबर नहीं तो अन्य के लिए संतत है, क्लियर, लेकिन x इक्वल जीरो के लिए असंतत है। दूसरा क्वेश्चन भी क्लियर। देखिए कई सारे क्वेश्चन हैं, मैं आपको हर टाइप का क्वेश्चन उठा के समझा रहा हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके।
आपके लिए तीसरा क्वेश्चन है, एफ के सभी असंतत के बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जबकि एफ निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित है। तो यहाँ पर भी कोई लिमिट दे के नहीं रखा है, तो अपन चेक करेंगे। देखिए x जब अपना छोटा है दो से, इसके लिए फलन है और चूंकि बहुपदी है तो x छोटा है दो के लिए ये संतत होगा। इसी प्रकार x बड़ा है दो के लिए ये बहुपदी फलन तो संतत होगा। केवल हम x इक्वल दो के लिए संतत का परीक्षण करेंगे। क्लियर? तो आपको बस यही चीज लिखना है कि x छोटा है दो के लिए f x equal to x plus three बहुपदी फलन है, इसलिए जो x लेस देन टू के लिए एफ एक्स फलन क्या होगा, संतत होगा। इसी प्रकार x ग्रेटर देन टू के लिए एफ एक्स का जो टू एक्स माइनस थ्री ये भी बहुपदी फलन है, ठीक है, इसलिए x ग्रेटर देन टू के लिए एफ एक्स जो है संतत है। तो इतना आपको लिखना पड़ेगा जब लिमिट ना दिया रहे और लेस देन और ग्रेटर देन के फॉर्म में आपका क्वेश्चन हो, ठीक है। अब हमको केवल x इक्वल टू पर चेक करना है कि संतत है कि असंतत है। देखिए जो क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं उन क्वेश्चनों को मैंने ऐड किया है। अब ऐसे क्वेश्चन में यदि हर वीडियो में तीन से चार बताता हूं तो लगभग बहुत सारे क्वेश्चन हो जाते हैं और कुछ क्वेश्चन छूट भी जाते हैं जो कि आप लोग करते रहा करें। सेम क्वेश्चन रहता है इसलिए मैं नहीं उठाता हूँ। कुछ क्वेश्चन ऐसे जो कभी नहीं पूछे जाते उनको भी नहीं कराता, लेकिन जो आपसे हो सके कोशिश करें तो जितना अधिक से अधिक हो तो लगाएं, ठीक है। तो आगे हमको लिखना है कि केवल हमें x इक्वल टू के लिए संततता का परीक्षण करना है, ठीक है ना, परीक्षण करना है। संतत के लिए अभी दो क्वेश्चन आपने देखा, उसी तरह करना है कि x इक्वल क्या रखेंगे student, x equal to plus h रखने पर लिमिट हमारे पास दो है। अब जब x tends to two sorry होगा, मतलब x का लिमिट कितना होगा, दो होगा, तब हम कह सकते हैं h टेंड्स टू जीरो। कैसे, यहाँ पर आप दो रखेंगे, दो से दो कैंसिल हो जाएगा। चलिए आगे परीक्षण करते हैं। Limit x tends to two positive के लिए एफ एक्स हो जाएगा, हमने इसको h में कन्वर्ट कर दिया तो limit h tends to zero हो जाएगा, और x के जगह टू प्लस एच किया हमने तो टू प्लस एच कर दिया हमने। अब इस पे दो फलन थे ना क्वेश्चन पे, तो किस पे रखेंगे, जिसमें x का मान बड़ा है, मतलब टू एक्स माइनस थ्री पे रखेंगे। तो रख दीजिए limit h tends to zero two x मतलब two into two plus h, x के जगह टू प्लस एच करेंगे, ऐसा करिए, है ना, और आपके पास कितना है माइनस तीन, ये हो गया, ठीक है। तो आगे यदि हल करेंगे, h का मान रख दें जीरो, तो कुल मिलाकर कितना आएगा, दो गुणे दो धन जीरो माइनस तीन, ठीक है ना, तो कितना आ जाएगा, दो दूनी चार और चार माइनस तीन बराबर एक। मतलब स्टूडेंट यहाँ पर आपका जो आया Limit x tends to two plus f x का मान वो आया है एक, ठीक है ना? इसको आप समीकरण एक दे दें। तो हम यहाँ पर दो स्टेप करते हैं, एक प्लस और दूसरा माइनस। अब हमको माइनस के लिए करना है, ध्यान दीजिएगा, तो माइनस के लिए करते हैं, चलिए, ठीक है। तो लिमिट लेकर चलते हैं, सॉरी पहले ले लेते हैं x बराबर दो माइनस एच रखने पर, ठीक है, इतना रखेंगे तो कितना हो जाएगा, जब x tends to to तो h tends to zero हो जाएगा। क्यों? जब दो से दो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। क्लियर। आगे अब देखें, limit x tends to two minus के लिए एफ एक्स करेंगे, चेंज कर देंगे तो limit h tends to zero हो जाएगा स्टूडेंट। इसके बाद जो एफ एक्स है, x के जगह आप रख देंगे क्या, दो माइनस एच, दो माइनस एच रखेंगे। अब दो माइनस एच कहाँ पे रखा जाता है, जहां पे x का मान छोटा हो, तो कितना है लिमिट आपका हो जाएगा h tends to zero और दो माइनस एच तक का फलन है टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है ना, तो टू एक्स का मान है दो माइनस एच प्लस थ्री, ये हो गया। अब आपको करना क्या है, एच का मान रख देना है, दो गुणे दो माइनस जीरो धन तीन, मतलब दो दूनी चार धन तीन, कितना आ गया, सात आ गया, सात आ गया। अब हमने देखा कि अभी समीकरण एक में आया था आपका एक और समीकरण दो में आया सात, मतलब दोनों बराबर नहीं है, और जब दोनों बराबर नहीं है तो डेफिनेट है स्टूडेंट संतत नहीं होगा, ये आपका समीकरण दो आ गया। क्लियर। बस आपको अब एक स्टेप और करना है कि जब हम रखेंगे एफ टू, मतलब डायरेक्ट टू रख दें, डायरेक्ट क्या रख दें, टू रख दें, इसका मान कितना आएगा, तो ऊपर वाले में रखना है बराबर के लिए, तो दो गुणे दो धन तीन, तो दूनी चार और तीन सात हो जाएगा। तो दो तो आपके पास सही सेम है, मतलब समीकरण जो आपका दो और तीन है सेम है, लेकिन जो आपका समीकरण एक आया था इसका मान कितना आया था, एक आया था, है ना, इसलिए ये बराबर नहीं है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि समीकरण एक, दो व तीन से, समीकरण एक दो तीन क्या कहता है कि जो लिमिट है x tends to two plus मतलब पॉजिटिव, और जो लिमिट है x tends to two negative, ये जो एफ एक्स का मान है वो तीनों ये बराबर नहीं है और ये इसके बराबर है एफ टू के, मतलब तीनों बराबर नहीं है। अतः दिया गया फलन x इक्वल दो पर असंतत है, इतना आपको लिखना लास्ट में। अतः दिया गया फलन केवल x इक्वल दो पर असंतत है, x के छोटे मान पर भी संतत है और x के बड़े मान पर भी संतत है, केवल x इक्वल दो के लिए असंतत है। तीन क्वेश्चन काफी हैं, करते रहिए, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।